Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को नानी दादी के ज़माने का स्वादिष्ट और Tasty रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बनाने में भी आसान है और इस ठंड में खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा, हेल्दी भी है और सबको पसंद भी आएगा। तो चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। ये रेसिपी बनाने के लिए एक लीटर मैं फुल क्रीम दूध ले रही हूँ। अगर आपके पास फुल क्रीम नहीं है तो टोंड भी आप ले सकते हैं, मगर थोड़ा सा मात्रा ज़्यादा आप रखेंगे और इसमें थोड़ा सा और दूध ज़्यादा ऐड कर लेंगे। फुल क्रीम से बहुत जल्दी फटाफट बनता है क्योंकि दूध गाढ़ा होता है और पानी बिल्कुल नहीं डालना है। और जल्दी जल्दी जब तक आप दूध गाढ़ा करेंगे तब तक ये सारी रेसिपी तैयार हो जाएगी। तो दूध को मैं एक लीटर दूध डाल चुकी हूँ और डालने के बाद गैस को आप ऑन कर दें, लो मीडियम पे रखें, धीरे धीरे दूध गाढ़ा होता जाएगा और आपका सारे रेसिपी प्रिपेयर हो जाएंगे। तो यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद है, आप इसमें पिस्ता भी डाल सकते हैं, केसर भी, बादाम, काजू, जो भी आपको पसंद है वो डालें। और यहाँ पर मैं काजू ले ली हूँ, बादाम ले ली हूँ और थोड़ा सा किशमिश। सबको छोटे-छोटे टुकड़ों में हमें काट लेना है। छोटे-छोटे टुकड़ों में आप काट कर एक प्लेट में रखते जाएं। यहाँ पर बादाम हो गया है, अब मैं काजू को कट कर रही हूँ, थोड़ा सा किशमिश काट लूँगी और जो आपको पसंद है, जो आपके घर में अवेलेबल है, वो आप डाल सकते हैं अपने मनपसंद। थोड़ी सी इलायची मैं ले ली हूँ, चार पांच छोटी वाली, उसका फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। इलायची को कूट कर भी पाउडर बनाकर एक कटोरी में आप रख लें। बीच बीच में दूध को चलाते रहें, लो मीडियम पे ही रखें। एक कढ़ाई मैं यहाँ पे ली हूँ, एक कटोरी आप पानी लें, एक चम्मच देसी घी डालना है और एक चम्मच ताज़ा चावल का आटा, पुराना नहीं, चावल का आटा ताज़ा हो वो उसको लीजिए और उसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके आप ढक कर पाँच मिनट के लिए उसको छोड़ दें ताकि आटा एकदम अच्छे से गर्माहट से पक भी जाए और सेट हो जाए। एक फ्राई पैन लीजिए, उसमें थोड़ा सा काजू बादाम जो हम काटे हैं उसको मैं यहाँ पे रोस्ट कर रही हूँ। बिना घी डाले हल्का सा उसको रोस्ट कर लेना है। मावा घर का है, अगर आपके पास घर का मावा नहीं है तो मार्केट से भी ले सकते हैं, मगर उसको अच्छे से आपको भूनना पड़ेगा। मैं यहाँ पर थोड़ी देर इसको मिक्स करूँगी, मगर मार्केट का है तो उसको अच्छे से आप भून लेंगे। किशमिश यहाँ पर मैं उसमें डाल दी हूँ। मावा को एकदम अभी ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद ये सब चीज़ डालें ताकि वो पानी ना छोड़े। यहाँ पर आधा कप मैं ड्राई कोकोनट पाउडर डाल रही हूँ, आप सूखा कोकोनट भी घिसकर डाल सकते हैं। तो इस तरह से मावा एकदम ठंडा हो गया है। अब आटा की तरफ चलते हैं। चावल का आटा एकदम अच्छे से देखिए मिक्स कर रही हूँ मैं, तो अभी बहुत गर्म लग रहा है, भाप निकल रहा है। तो इतना गर्म रखें जिससे आपका हाथ एकदम सहन कर सके, उतना ही आपको गर्म रखना है। और थोड़ा सा और मैं इसको ठंडा करूँगी और उलट पलट करके चलाते हुए आप इसको ठंडा कर लें।
ज़्यादा गर्म में भी ना डालें। दूध देखिए एकदम गाढ़ा हो रहा है, कलर भी इसका चेंज होने लगा है और एकदम उबाल नहीं आना चाहिए। गैस ऐसा ही रखे सेट करके कि आप इधर काम भी करते रहें और दूध भी गाढ़ा होता रहे। तो एकदम उबल उबल जाए तो सारा क्रीम इसका बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और ये ठंडा हो गया है। आपको अगर लगता है कि चावल का आटा ड्राई है तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी हल्का हल्का डालें और गर्म पानी ही डालेंगे और कटोरी में रखें दो दो चार चार बूंद डालते हुए एकदम स्मूथ आपको आटा को गूँथ लेना है और एकदम चिकना कर लेना है। जैसे मैदे का हम लोग चिकना करते हैं ना, उस तरह से चिकना करना है। यहाँ पर घी मैं डाल रही हूँ। घी इतना ठंड था उस दिन कि घी भी एकदम तुरंत तुरंत जम जा रहा था, मगर आटा अभी हल्का हल्का गर्म है, इसीलिए मैं घी जमा हुआ डाल दी हूँ। फिर से गर्म कर लूँगी और आटा को अच्छे से एकदम चिकना एकदम गूँथ के तैयार कर लें। जितना अच्छा आटा आपका गुथा हुआ रहेगा उतना ही अच्छा रेसिपी भी बनेगा और फटाफट बनकर रेडी हो जाता है। आटा देखिए यहाँ पे गुथ गया है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगता है चावल का आटा गूँथने में। और ऊपर से मैं घी को गरम कर ली हूँ और लगा रही हूँ हल्का हल्का ताकि उसमें चिकनाहट बना रहे। ढकना है, इधर मावा एकदम ठंडा हो गया है। अब इसमें आप चीनी, गुड़ या ब्राउन शुगर जो आपके घर में अवेलेबल हो, जो आप पसंद करती हैं उसी को डालें। यहाँ पर मैं ब्राउन शुगर एक कप डाल दी हूँ, अपना मीठा कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो देखिए आटा का अब बस लोई लेना है, उसको दबाते हुए अच्छे से एकदम पेड़ा, एकदम चिकना पेड़ा बना लें और उसको जैसे हम आलू पराठा के लिए गोल बनाते हैं कटोरी की तरह, उस तरह से बनाना है। कहीं से भी ये क्रैक ना हो, कहीं से फटे ना, इस तरह से चिकना आप बना लें। आटा अच्छे से अगर प्रिपेयर हो जाएगा तो ये बनाना भी बहुत ही आसान है। अब इसमें आप थोड़ा सा मावा को डाल दें और उसको बंद कर दें। चारों तरफ से दबाते हुए जैसे आलू का पराठा हम भरते हैं और एक्स्ट्रा होता है तो हाथ से दबाते हुए उसको पैक कर ले और पैक करके उसको एकदम बंद कर दें। एक्स्ट्रा है आप बाहर भी निकाल सकते हैं या पैक हो जा रहा है अच्छे से तो पैक कर दें। कहीं भी क्रैक ना रहे, कहीं भी खुला ना रहे, इस चीज़ का ध्यान रखें, क्योंकि जैसे ही ये दूध में जाएगा चावल का पिट्ठा तो ये खुल भी सकता है और सारा मावा बाहर भी आ सकता है। तो इसलिए आपको एकदम टैक्टफुली इसको एकदम पैक कर देना है और ये बनकर तैयार हो गया है। दूध भी गाढ़ा हो गया है। इसी तरह से सारे पिट्ठे को आप तैयार कर लें। यहाँ पर मैं नॉर्मल गुड़ नहीं, पटाली गुड़ ली हूँ। ये खजूर का गुड़ होता है, काफ़ी स्वादिष्ट होता है क्योंकि खजूर के जूस से ये बनता है और ये काफ़ी शरीर के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। जैसे हम लोग मीठा के लिए खजूर यूज करते हैं उसी तरह से ये गुड़ भी है, मगर ये काफ़ी मीठा होता है।
थोड़ा सा मैं डाली हूँ और ये पिट्ठा बनकर सारा रेडी हो गया है। और गुड़ भी इधर देखिए दूध में एकदम मेल्ट हो गया है, बहुत जल्दी ये पिघल जाता है। अब इसमें एक एक पिट्ठा को आप डालते जाएं और डालकर उसको एक मिनट के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि उसमें अभी थोड़ा सा उबाल आने के बाद वो पक जाएगा तो फिर ये टूटेगा नहीं और खुलेगा नहीं। तो आराम से उसे एक दो मिनट आप उसे पकने दें, फिर धीरे धीरे उसको चलाएं उसको हल्का सा और इधर उधर करें कि चारों तरफ से ये पक जाए दूध में। और उसके बाद एक स्पून से लेकर आप एक एक करके दोनों तरफ से मतलब 10-12 मिनट आपको अच्छे से उबाल के पका लेना है। अच्छे से ये पक जाएगा, उतना ही ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। थोड़ा सा Mawa बच गया था तो मैं ऊपर से डाल रही हूँ ताकि एकदम रसमलाई जैसा टेस्ट आए। इलायची पाउडर डालें। अगर आपके पास पटाली गुड़ नहीं आप डाल रहे हैं, चीनी में बना रहे हैं, तो केसर अगर है घर में तो वो भी डालें, पिस्ता भी डाल सकते हैं। जैसे मन करे वैसे आप इसको मतलब कि ऊपर से सजा सकते हैं। दस मिनट हो गया था, मैं बंद करके गैस छोड़ दी थी। अब ये हल्का हल्का ठंडा हो गया है, अब खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया। तो जब तक देखें दूध उधर गाढ़ा हुआ, आपका प्रिपरेशन इधर पूरा रेडी हो गया। तो बनाना कितना आसान है और हेल्दी भी है, क्योंकि दूध से बना हुआ है और चावल का बना हुआ है। इस ठंड में ये शरीर को गर्म भी रखता है। सारे इसमें ड्राई फ्रूट्स होते हैं, गुड़ होते हैं और दूध है और चावल है और कुछ भी नहीं है। जैसे हम खीर बनाते हैं उसी तरह का दूसरा ये आइटम है। तो है ना बहुत अच्छा। अब इसे काट के मैं दिखा रही हूँ, एक बार में यह पूरा एकदम कट गया है। तो आपको काटने से ही अंदाज़ा लग गया होगा कि कितना अंदर से सॉफ्ट बना है ये, और एकदम मतलब कि Mawa से भरा हुआ, ड्राई फ्रूट से भरा हुआ यम्मी टेस्ट है। फ्रेंड्स, अगर मेरी बातों पर थोड़ा सा ही यकीन है तो आप एक बार ताज़े चावल के आटा से बनाकर इस रेसिपी को खाएं। थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड में और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, फिर से मैं नई वीडियो लेकर आई आऊँगी आप लोगों के लिए, और तब तक के लिए बाय और अपना ख्याल रखें। Take care.